हलो एवरिवन, बहुत दिनों से मैं अपने यूटूब चैनल पर एक्टिव नहीं थी, क्योंकि हमारी फैंबली में एक ट्रेज़री हो गई थी, मेरी ग्रेंड मादर इलनो मतलब मेरी दादी सासुजी एक्सपायर हो गई थी, 14th of May को, Mother's Day वाले दिन, वैसे तो उनकी एज हो श्रीवाती विंबला देवी था, और वो राजसान लेबर कोट से, as a senior reader, retired होई थी, she was a government servant, मतलब, 14 तारिकोंकी, डैथ हुई, और 12 माई को, दादा दादीची के अनिवर्सिटी थी, और मैने उनके लिए केक भी भेजा था, उनने अच्छे से केक काठा, celebrate किया, वो बहुत खुश थी, वीडियो कॉल पे भी बहुत खुश थी, 13 को भी वो बहुत सही थी, बट रात को एकदम से उनने ब्रीफिंग प्रॉबलम हो गई, क्योंकि वो उनने लंक्ष प्रॉबलम थी कुछ सालों से, तो एकदम से उस वज़े से उनने ब्रीफिंग प्रॉबलम हो गई, उन्हें hospitalized किया गया और कुछ एक ताइम में डॉक्टर ने उनको ventilator पे ले लिया 14 की morning तक वो हमें छोड़के चले गई ये हमारे लिए shocking था क्योंकि एक हस्ता खेलता इंसान इतना हिम्मत वाला चो इस age में भी उनो बिल्कुल डटा हुआ था नहीं मैं कहीं नहीं जनाने वाली मैं ये करूँगी मैं वो करूँगी वो ऐसे हमें छोड़के चल जाएगा दादी बहुत positive थी वो positivity और motivation का एक live example थी जहां इस age में लोग हिम्मत तोड़ देता है वो अलगी थी बिल्कुल उनका जैसा तो मिलना ही बहुत मिश्किल है मेरी शादी को 6 माईने हुए और engagement को बन एर हो जाएगा तो मैंने जाधा टाइम तो उनके सथ स्पैंड नी किया पर जितना भी किया है ना उन्होंने मुझे बहुत प्यार दिया एक next level वाला प्यार दिया मैं जावी पि उनसे मिलती थी ना तो वो मुझे इतने प्यार से टीट करती थी या मैं पूल जाती थी वो मेरी साफसुजी है वो मुझे बिलकुल यसे पोती के जैसे रह करती थी और मुझे नंतयों बहुत प nigग गार ने को नहीं को ने बटा ले थी और कहानियां सुनाया करती थी, मेरी बाते सुना करती थी, कि मुझे भी बाते करना बहुत पसंद है, तो दादीजी बहुत इंटरस्ट रिया करती थी, मेरी बातों में, बैंक से रिलेक्टे जो भी मेरी बाते होती है, मेरी पर्सनल बाते जो भी है, तो बहुत मज़े आते थ मैं आपको और अपनी दादी जी की स्टोरी बताती हो वो वरिंदावन की रहने वाली है और शादी से पहले भी वो उन्होंने ऐसे नर्स काम किया है ये बात मुझे उनकी सिस्टर्स ने बताई की दादी जी ने ऐसे नर्स भी काम किया है और उन्होंने छोटा मोटा और भी का किया है शादी से पहले फिर दादा जी के बाद उन्होंने अपनी स्टड़ी कंटीनियू रखी उनके दो बच्चे हो गए फिर भी वो उन्होंने पढ़ाई कंटीनियू रखी और यहां से 50 साल पहले की बात है जहां पे होड़ तो को सिर्फ एक घर तक सीमित रखा जाता था भर की रसोई तक सर्विस और पढ़ाई तो बहुत दूर की बात होती और पढ़ाई मिलती भी थी तो उनको लिमिटेड मिला करती थी दादी ने कंटीनियू पढ़ाई रखी अपनी शादी होने के बाद में बच्चे होने के बाद में और 14 अप्रेल 1975 को राजस्तान लिबर लिजारी उनका जो ग्यान था उनने हमेशा सबको बाटने की कोशिश करी वह बोलते न ग्यान बाटने से भड़ता है और वो एक सच बात है अगर हमारे पास कुछ है तो अच्छा है तो अच्छा ग्यान है तो हमें सबके साथ में आवियसली उसको शेयर करना चाहिए मैंने सुना है कि दादी जी बहुत ही जादा ताकत वर्थी ऐसा मेरे हजबेंड बोलते कि दादी बहुत ताकत वर्थी बहुत ताकत वर्थी तो दादी बहुत फीजिकल और मेंटली बहुत स्टॉंग थी उनकी जिंदिकी उन्होंने पूरी भागा दोड़ी में निकाली है और वो इस age में दिखता था वो अलग ही level की जो एक्टिवनेस है उन्होंने जिस तरीके से अपनी जिंदी की जी है न education के साथ में एक अच्छी government service के साथ में या बोल एक अच्छी service के साथ में तो वो दिखता था उनके अंदर जितने में family members है relatives है वो हमेशा ये बोलते थे कि दादी जी ने हमेशा हमारी मदद किया आगे होके जहां पे भी दादी की ज़रत पड़ती थी थी वो कभी पीछे नहीं हटती थी वो इवन इस age में भी बोलती थी अरे मैं सब कर डूंगी मैं कर डूंगी कोई भी बात होती थी ना तो दादी ऐसे पोला करती थी अरे सब हो जाएगा सब हो जाएगा तो दादी की मुझे मैंने कभी negative बात तो सुनी ही नहीं है negativity को अपने आसपास भी नहीं आने देती थी और रहना दो महने पहले की बात है दादी मुझे बता रही थी मैंने पोचा कि दादी अपने शादी के बाद पढ़ाई continue रखी और फिर बच्चों के इस ताइम पे अपकी जॉब लगी और दूरिंग जॉब चाचा जी दादी की जो थर्ड चाइल्ड है वो हुए तो अपने ही सब कैसे मैनेज़ के है क्योंकि आज के टाइम पे तो हस्बंड बाइप मोस्ली दूने ये वर्किंग होता है तो वर्क लाइफ बैलेंस करना बहुत मुश्किल होता है और उस टाइम पे maternity leave भी बस एक से दो महीने की मिला करती थी तो दादीजे ने बोला कि जब वो छोटे से थे तो उन्होंने प्री जॉइन किया उनको बाद परेशानी भी आती थी एक छोटे बच्चे को घर चोड़के जाना अपनी mother-in-law के पास में छोड़के जाती थी फिर जॉब कंटीनू करके क्योंकि छोटे बच्चे रहते हैं नहीं अपनी मदर के बिना पर उनके बस कोई option नहीं था सोचे उस जामाने में जहां कर ऐसा हो था ता ना तो अवरत को घर बे टाले जाता था तो नहीं तुम बच्चे समालो घर समालो जॉब करने की ज़रूट नहीं है और फिर भी फैमिली ने उनको सपोर्ट करा और सबसे बड़े चीज तो उन्होंने सब मैनेज किया उनोंने बोला किुछा कि उनों की सासूजी, वो भहत मैनेज करती थी, और एक कम आइसा है था एक ऐसा आए थे था जोगा हो थोड़ा जौअ करिए सब चीजे दीरे-दीरे ठीक हो गई तो मैं उनकी स्टोरी सुनके इतना मोटिवेट हो गई ना मैंने बोला आजकल तो लोगे वर्क लाइफ बैलेंस पदा नहीं क्या-क्या बोलते रहते हैं और उन्होंने उस टाइम पे सब कुछ करके दिखा दिया वो भी पॉजिटिविटी के साथ में और वो 2008 में रेटाइर हुई 33 एर्स की अपनी सर्विस कंप्लीट करके राजस्तान लेबर कोट से as a senior reader तो यह बहुत ही proud की बात है हमारी family के लिए और उन्होंने शुरू से लेके अंत तक जो भी काम किये education से related वो सब इसलिए कि उनकी खुद के साथ से उनने अपने family के लिए भी किये और दादी जी की सबसे अच्छे बात यह थी ना कि वो चानती थी कैसे खुश रहते हैं खुश कैसे राज आता है खुश रहना उन्हें बहुत अच्छे से आता था जो सबको नहीं आता है मम्मी जो बताया करती थी ना दादी जो आफिस जाती थी ना तो वो matching की चूड़िया matching की विंदी पूरा tip-top होके जाया करती थी मतलब ठीक है सब चीश अपने जगे पर दादी का पहनावा होता है ना इंसान की personality वो डगमागाने नीचे थी वो दादी जी के अंदर था अब तो सिर्व बाते रह गई है वो चले गई है यही होता है जिंदीकी का कुछ पता नहीं है आज क्या है कल क्या है परसो क्या होगा भगवान करे दादी के आत्म को शान्ती मिले स्वार्ग की प्राप्ति उने उन्होने जो कर्म किये और अपनी जिंदिकी में वो बहुत अच्छे थे बहुत अच्छे कभी किसी का पूरा उन kidneys हार्ट वर्क कि मत भम हार्ट वर्क तो उनकी जिंदिकी थी एजूकेशन ले लो फैमिली ले लो हर चीछ के अंदर इवन मेरे हस्बेन पताते कि वो उनने और उनके भाई भाया करते थी संस्क्राइब करते थी और वो लोग फूल आउट फूल माक्स लाया करते थे संस्क्राइब के अंदर दादी ने हर चीछ में कॉंट्रिबूट किया है वो उनने अपने जिन्दगी कॉंट्रिबूशन में बिताई ये पूरी तब ही उनके एक अलग परस्नालेटी थी दादी जहां पे भी होगी आई खोप वो बहुत खुश होगी और अपना आश्रिवाद हम पे जरूर बनाए रखेगी मुझे पूरा भरोसा है मैं बस इतना ही बोलना चाहूंगी कि हमें हमारे बड़ों को जरूर टाइम देना चाहिए हाँ आज की जिन्दकी बहुत भागा दोड़ी की हो गई है हम अपने प्रोफेशनल लाइफ के बज़े से उनके पास ज़्यादा रह भी नहीं पाते हैं मैं तो खुद नहीं रह पाती हूँ मेरी जॉब अपने घर से 700 किलोमेटर दूर है पर मैं ट्राइ करती हूँ पूरा की जितना कॉंट्रिब्यूट कर सकूँ करूं और करूंगी तो प्रिकि जो हमारे बड़े हमसे दूर चले जाते हैं हमें तब ऐसास होता है ऐसे ही चलता रहेगा हम नहीं करेंगे तो कोई और करेगा ठीक है भड़ो करियर में आगे भड़ो सब कुछ करो लेकिन अपनी फैमिली को मत भूरो क्योंकि जो सपोर्ट और जो अच्छी अच्छी बाते और जो चीज़े हमें हमारी फैमिली से मिलती है न वो हमें भार से कभी नहीं मिल सकती कभी भी नहीं उनका सपोर्ट होने से ही उनके आश्रवाद से हम अपने प्रोफेशनल लाइफ में आगे बढ़ पाते हैं ऐसे तो नहीं तो यह थी हमारी दादी के बारे में और यह तो छोटा सा इससा था उनकी जिंदिकी में तो और भी बड़ी-बड़ी चीजे थी बड़ी-बड़ी बात ही थी वो खुदी एक बड़ी हच्ती थी तो अब next time में जब घर जाओंगी तो मैं ट्राइ करूंगी सबसे उनके दादी